Welcome back to our YouTube channel Tech Guide Wasim. तो आज की वीडियो में आपको दिखाएंगे कि आप अपने Ayushman card me correction कैसे करोगे। अगर आपके Ayushman card में नेम, डेट ऑफ बर्थ या और किसी एड्रेस में गलती लगी है तो आप अपने Ayushman card में correction कर सकते हैं। Ayushman card की जो है वो beneficiary N H A G O V dot in का जो न्यू ऑफिशियल website है वो ओपन हुआ है, वहां से आप रिडो ई के वाई सी करके अपना जो Ayushman card की correction कर सकते हैं। तो इस वीडियो में आपको कंप्लीट प्रोसेस दिखाएंगे कि आप अपने Ayushman card में correction कैसे करोगे। तो आपको आना होगा अपने मोबाइल फ़ोन, पी सी या कंप्यूटर के ब्राउज़र पे। ब्राउज़र पे आने के बाद आपको सर्च करना होगा N H A. N H A beneficiary search करने के बाद आपके सामने N H A beneficiary N H A dot G O V dot in का ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगा, आपको ओपन कर देना है। मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहां से आप क्लिक करके डायरेक्टली साइट पे आ जाओगे। उसके बाद यहाँ पे आपको अगर आप as a beneficiary login करना चाहते हो तो आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर फिल करना है और यहाँ पे ऑथेंटिकेशन टाइप आपको डाल देना है। अगर आपको अपने Ayushman card में correction करनी है तो आपको यहाँ से ऑपरेटर वाला ऑप्शन सिलेक्ट करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ से अपना मोबाइल नंबर फिल करना है और वेरीफाई पे क्लिक करना है। चाहे आपको अपने सी एस सी से अगर आपको लॉगिन करना होगा तो आपको सी एस सी लॉगिन पे क्लिक करना होगा। उसके बाद आपको अपने यहाँ से सी एस सी I D डाल के और पासवर्ड और कैप्चा डाल के आपको साइन इन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे मैं अपना मोबाइल नंबर फिल करता हूँ। मोबाइल नंबर फिल करने के बाद आपको यहाँ पे वेरीफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। वेरीफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक ओ टी पी जाएगा, आपको वो ओ टी पी यहाँ पे डालना है। उसके बाद कैप्चा डालना है। कैप्चा डालने के बाद आपको यहाँ पे लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद आप सक्सेसफुली लॉगिन हो जाओगे। उसके बाद आपको यहाँ पे पहली सर्च का एक ऑप्शन आता है, आपको सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अगर मेरी आवाज़ कहीं क्लियर नहीं आ रही है क्योंकि मुझे गले में दर्द है, उसके लिए मैं आपसे माजरत चाहता हूँ, आवाज़ क्लियर अगर नहीं आ रही होगी। उसके बाद आपको यहाँ से अपनी जो स्कीम है वो P M J Y select कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ से अपनी स्टेट सेलेक्ट कर देनी है, जो भी आपकी स्टेट होगी। उसके बाद अगर आप आपको यहाँ से अपनी sub scheme P M J N F S A select कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ से अपना डिस्ट्रिक्ट डाल देना है। डिस्ट्रिक्ट डालने के बाद आपको यहाँ से फैमिली I D choose कर देना है। उसके बाद यहाँ पे मैं फैमिली I D डालता हूँ। फैमिली I D डालने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है, आपको इस पर क्लिक करना होगा। सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे कुछ टाइम वेट करना है। उसके बाद आपके सामने यहाँ पे आपके जो ऑप्शंस है वो खुल जाएंगे। उसके बाद आपको यहाँ से एक ऑप्शन आ रहा है डाउनलोड का, तो आपको यहाँ पे साइड पे एक डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है, आपको उस पर क्लिक करना है। डाउनलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे फिर से कुछ टाइम वेट करना है, साइट आपको आगे रिडायरेक्ट कर देगी। यहाँ पे आपको कार्ड्स के ऑप्शन आ जाएंगे। यहाँ से आपको अपना जो भी कार्ड अप्रूव होगा वो सिलेक्ट करना है। वो सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे रिडो के वाई सी पे क्लिक करना है। रिडो के वाई सी ऊपर एक ऑप्शन आ रहा है, आपको इस पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ से एप्लीकेंट का आधार ओ टी पी लेना होगा अगर मोबाइल नंबर लिंक है। अगर मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो आपको यहाँ से अपना फिंगरप्रिंट डिवाइस कनेक्ट करना है, चाहे आपके पास मंत्रा डिवाइस है या मार्फो है, जो भी होगा आपको अपने पी सी के साथ जो है वो डिवाइस कनेक्ट करना है। उसके बाद वेरीफाई पे क्लिक करके एप्लीकेंट का जो है वो फिंगरप्रिंट करवाना है। अगर मोबाइल नंबर आधार के साथ लिंक है तो यहाँ से आपको एप्लीकेंट का फिंगर लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपको यहाँ पे वेरीफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद yes I wish to create link वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ से अलो कर देना है। अलो करने के बाद आपको फिर से कुछ टाइम यहाँ पे वेट करना है। वेट करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक ओ टी पी जाएगा, आपको वो यहाँ पे डालना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना ओ टी पी डालना होगा। ओ टी पी डालने के बाद आपका जो यहाँ पे ऑटोमेटिक वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ से एक फोटो फोटोग्राफ आपको चेंज करना है। यहाँ पे आपको कैप्चर फोटोग्राफ पे क्लिक करना होगा। कैप्चर फोटोग्राफ पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ से अपना फोटोग्राफ जो है वो ले सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे कैप्चर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे कि मैं यहाँ पे कर रहा हूँ कैप्चर, तो मैंने यहाँ पे आपको खाली एग्जाम्पल्स के लिए दिखाया है। उसके बाद आपको बता रहा है do you have mobile number, यहाँ से आप अपना मोबाइल नंबर भी अपडेट कर सकते हो। यहाँ पे आपको डालना होगा अपना मोबाइल नंबर। उसके बाद वेरीफाई पे क्लिक करना होगा और आपके मोबाइल नंबर पे एक ओ टी पी सेंड किया जाएगा। जैसे कि मैं यहाँ पे वेरीफाई पे क्लिक करता हूँ। वेरीफाई पे क्लिक करने के बाद यहाँ से मैंने बहुत ट्राई की है मोबाइल नंबर वेरीफाई करने की, मेरा ऑलरेडी वेरीफाई है। उसके बाद आपको यहाँ से अगर अपनी ईयर ऑफ बर्थ गलत है तो आप यहाँ से ईयर ऑफ बर्थ डाल सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ से रिलेशन सन, मदर, वाइफ जो भी रिलेशन होगा हेड ऑफ फैमिली के साथ आपको वो यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद आपको डालना होगा यहाँ से पिन कोड। पिन कोड डालने के बाद आपको यहाँ से डालना होगा डिस्ट्रिक्ट, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट होगा। डिस्ट्रिक्ट डालने के बाद यहाँ पे आपको आ, अपना आप रूरल हो, अर्बन हो, जो भी हो सिलेक्ट कर देना। उसके बाद सब डिस्ट्रिक्ट जैसे कि आपका तहसील जो भी होगा वो यहाँ से डाल देना है। सब डिस्ट्रिक्ट डालने के बाद आपको यहाँ से अपना विलेज डाल देना है। विलेज डालने के बाद यहाँ से आपको एक ऑप्शन आएगा सबमिट का, तो आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे कि यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है सबमिट का, तो यहाँ पे आपको सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपका जो रिडो ई के वाई सी है वो सक्सेसफुली हो जाएगी। उसके बाद आप अपना जो Ayushman card है वो डाउनलोड कर सकते हो लॉगिन करके। अगर आपका जो डाटा है वो अस्सी परसेंट से ज़्यादा मैच हो रहा है तो आपका जो रिडो ई के वाई सी है वो ऑटोमेटिक हो जाएगा। अगर नहीं है तो फिर ई के वाई सी जो रिक्वेस्ट है वो आगे फॉरवर्ड की जाएगी जब आपका सक्सेसफुल।